त्योहारों का मौसम चल रहा है तो आज मैं बहुत ही बढ़िया, आसान सी और कम समय में बनने वाली barfi की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली barfi, और आप इसे बनाकर महीनों स्टोर करके आराम से खा सकते हैं। barfi बनाने के लिए पहले चाशनी तैयार कर लेते हैं। मैं एक कटोरी चीनी ले रही हूँ। ये मैं इसी कटोरी से नापकर सारे ingredients लूँगी। आप कोई कप या कटोरी सेट कर लें और उसी से नापकर सभी चीज़ लें, तो आपकी barfi पूरी बढ़िया परफेक्ट बनेगी। और इसमें थोड़ी सी पानी डाल रही हूँ, बिल्कुल थोड़ी सी, जिससे चीनी सिर्फ डूब सके। बढ़िया से चला लेते हैं। अब इसे उबलने देते हैं। ये रही फूड कलर। एक पिंच फूड कलर को मैं पानी में घोल ली हूँ। ये येलो वाली फूड कलर है, बिल्कुल ऑप्शनल है, चाहे तो डालें या फिर स्किप कर दें। बढ़िया से मिला लेते हैं। इसे उबलने देते हैं। हमें एक तार वाली चाशनी बनानी है। ये चाशनी काफ़ी गाढ़ी हो गई है, चेक करते हैं। ये देखिए एक तार बन रही है। अब ये हो गई। अब इस स्टेज में गैस को बंद कर देते हैं। barfi बनाने के लिए मैं कढ़ाई में एक कटोरी बेसन ले रही हूँ। मैं यही कटोरी से चीनी मेजरमेंट करके ली थी, यही कटोरी से मैं बाकी सभी मेजरमेंट करके ले रही हूँ। इसे हम हल्की आंच में थोड़ी देर भूनेंगे, करीब एक से दो मिनट। फ्रेंड्स, मैं हूं ममता और आप सभी लोगों को आई Smart Rasoi में बहुत बहुत स्वागत कर रही हूं। मेरी रेसिपीज अगर आप लोगों को पसंद आती हो तो आई Smart Rasoi को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक कर लीजिए, ताकि मैं जब भी वीडियो डालूं आप लोगों को नोटिफिकेशन पहले मिल सके। करीब दो मिनट भूनने के बाद ये रही आधी कटोरी Suji. यहाँ पर आप Suji मेरी तरह आधी कटोरी लेकर बना सकते हैं या फिर वन फोर्थ यानी कि एक चौथाई कटोरी लेकर भी बना सकते हैं। अगर आप इस तरह से बेसन की आधी Suji लेते हैं तो आपकी barfi पूरी सूखी सूखी और, और ड्राई बनेगी और बेसन के साथ साथ Suji की टेस्ट खुल कर आएगी। और अगर एक चौथाई Suji लेते हैं तो बेसन की स्वाद खिल कर आएगी। आपको जैसी पसंद हो बनाएं। अब इसमें थोड़ी थोड़ी घी डालेंगे और बढ़िया से चलाकर मिक्स करेंगे। ये एक और चम्मच डालते हैं, बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। ये एक और चम्मच डालते हैं, बढ़िया से मिक्स करते जाएंगे और डालते जाएंगे। अब देखिए बेसन और Suji में घी सफिशिएंट हो गई है। मैं टोटल इसमें पाँच बड़े चम्मच घी डाली हूँ। अब इसे हम पूरी लो फ्लेम में सुनहरा करके भूनेंगे।
अब बढ़िया सौंधी सौंधी महक भी आने लगी है। करीब पाँच मिनट इसे मुझे भूनने में लगी है। अब डाल रही हूँ ये थोड़ी सी दरदरी कुटी हुई इलायची। बढ़िया से मिला लेते हैं। अब इसमें तैयार किए हुए चाशनी को डालते हैं। जब चाशनी डालें तो फ्लेम को लो रखें, नहीं तो आप पर छींटे आ सकते हैं। बढ़िया से मिला लें। ये देखिए, इससे पता चल रहा है barfi हमारी बढ़िया फ्लफी बनने वाली है। बस इसे फटाफट से ग्रीस किए हुए प्लेट में ट्रांसफ़र कर देते हैं। फ्रेंड्स, मैं यहाँ रिक्वेस्ट करना चाह रही हूँ, अगर रेसिपी पसंद आ रही हो तो अभी लाइक कर दें और वीडियो देखने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। अब इसे अच्छी तरह से दबा लें, ये बहुत जल्दी सेट हो जाती है, तो इसे देर किए बिना ही करनी पड़ेगी। ये रही थोड़ी सी बादाम और पिस्ता, आप अपने मनपसंद के नट्स ले लें। थोड़ी दबा देते हैं ताकि बढ़िया से सेट हो जाए। ये जब हल्की गर्म रहे तभी इसे काट लें, नहीं तो ये ठंडी होने के बाद जम जाएगी और अच्छी तरह से कटेगी नहीं। फ्रेंड्स, इस त्यौहार के सीजन में इस आसान और स्वादिष्ट barfi का आनंद जरूर लीजिए और अपने कमेंट्स को लिखना ना भूलिए। ये देखिए, एकदम बढ़िया मुंह में घुल जाने वाली। Thank you friends, rakshabandhan आने वाली है तो आप सभी लोगों को ढेर सारी शुभकामनाएं और ढेरों बधाइयाँ। आप इसे त्योहारों में और व्रत के दिनों में भी बनाकर खा सकते हैं। Thank you friends, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then.